आज हम बात करने वाले हैं आप अपने फ़ोन में Pahle Wala Wallpaper Kaise Laga सकते हैं, Original Wallpaper को कैसे सेट कर सकते हैं, आइए जानते हैं। तो यहाँ पर हमने एक ये वॉलपेपर सेट किया है, पर यहाँ पर हमें ये पसंद नहीं है। हम वो वॉलपेपर लगाना चाहते हैं जो कि हमारे फ़ोन में पहले लगा था, जो कि बाय डिफ़ॉल्ट हमारे फ़ोन में लगा हुआ था, तो उसे हम वापस से सेट करना चाहते हैं। तो इसके लिए आप अपने फ़ोन में सेटिंग्स को ओपन करिए। सेटिंग्स को ओपन करने का दूसरा तरीका है, नोटिफिकेशन बार को ओपन करेंगे और कॉर्नर में आपको मिलेगा सेटिंग्स का ऑप्शन, इस पर क्लिक करके आप इस तरह से सेटिंग्स में आ सकते हैं। अब उसके बाद नीचे स्क्रॉल करेंगे और नीचे स्क्रॉल करेंगे, आपको एक ऑप्शन यहाँ पर मिलेगा वॉलपेपर्स के नाम से। अगर आपको इस तरह से वॉलपेपर्स का ऑप्शन नहीं मिलेगा तो सेटिंग्स में एक ऑप्शन आपको मिलेगा पर्सनलाइजेशंस के नाम से, तो इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करिए। इस पे क्लिक करने के बाद काफ़ी सारे ऑप्शन आ जाएंगे, wallpapers, fonts, always on display icons. तो वॉलपेपर्स का जो ऑप्शन आएगा इस पे क्लिक करिए। अब इस पे क्लिक करने के बाद आपके फ़ोन के जो बाय डिफ़ॉल्ट वॉलपेपर्स हैं वो आ जाएंगे। तो यहाँ पर अब आपको चेक करना है पहले आपके फ़ोन में कौन सा वॉलपेपर लगा था, यानी कि Original Wallpaper कौन सा है। तो जैसे कि हमारे फ़ोन में पहले ये वॉलपेपर लगा हुआ था तो इस पर क्लिक करेंगे। तो यहाँ पर आप एक एक करके इस टाइप से चेक कर सकते हैं। तो जो वॉलपेपर आपके फ़ोन का Original Wallpaper है उस पर क्लिक करके अप्लाई पे नीचे क्लिक करेंगे। अब आपको सेलेक्ट करना है लॉक स्क्रीन पर लगाना है, होम स्क्रीन पर या फिर लॉक स्क्रीन, होम स्क्रीन दोनों पर। तो हम दोनों पर इसे सेट करेंगे। तो home screen and lock screen पे क्लिक करेंगे, थोड़ा सा वेट करेंगे और हमारा वॉलपेपर अब सेट हो जाएगा, जैसा कि देख सकते हैं। तो यही वॉलपेपर हमारे फ़ोन में पहले सेट था जो कि हमने फिर से लगा लिया है। तो वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।